हेलो बच्चों, तो अब हम करने जा रहे हैं degrees of price elasticity of demand. बच्चों Degrees से क्या आप क्या समझते हैं? मैंने आपको बताया था ना अमाउंट ऑफ चेंज। तो बच्चों यहाँ पे डिग्री का मतलब यहाँ पर आपको ना डिफरेंट केसेस बताएगा कि जब price में चेंज होता है या नहीं होता है तो उसका इंपैक्ट क्या पड़ता है क्वांटिटी के अकॉर्डिंग, क्वांटिटी के ऊपर, तो हमारी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होती है। ठीक है, तो first degree comes is perfectly elastic demand, जहां पर इलास्टिसिटी किसके इक्वल होती है? इंफिनिटी के। क्यों, वाई, उसका क्या रीजन है वो सुनिए समझिए। बच्चों यहां पर यह कहा जाता है कि ये वो सिचुएशन है जहां पर प्रिवेलिंग price, प्रिवेलिंग price क्या है? ओपी। कितना है? ओपी। इस ओपी price पे हमारी डिमांड एक्सटेंड्स हो सकती है कहां तक? इंफिनिटी तक। कहां तक? इंफिनिटी तक जा सकती है। तो हमारी यहां पे बट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कितनी है? इंफिनिटी। बट अगर price में स्लाइटली चेंज भी आया, even a slightest rise in price, उससे हमारी डिमांड किस पे आ जाएगी? जीरो पे आ जाएगी। क्या रीजन है इसका? बिकॉज इस सिचुएशन में कहा जाता है बहुत सारे सप्लायर्स हैं, अगर एक कंज्यूमर को इस पर्टिकुलर price पे प्रोडक्ट नहीं मिला, आपने राइज कर दिया, तो वो कहीं और शिफ्ट हो जाएगा और आपकी डिमांड क्या हो जाएगी? जीरो। Is that clear? तो यहां पे क्या कहा गया? एट द प्रिवेलिंग price, बोलिए मेरे साथ, एट द प्रिवेलिंग price. हाँ, आप नोट्स बना सकते हैं इससे, मैंने इसी फॉर्म में ये स्लाइड दी है, मैं तो ये सारा डिलीट करके आपको सिर्फ समझा सकती थी। आप मेरी बात सुनते जाइए, पॉज करने के बाद आप लिख लीजिए इसको, बहुत अच्छा आपके नोट्स बन जाएंगे। ठीक है, तो क्या कहा गया? परसेंट, सॉरी, प्रिवेलिंग price पे आपकी डिमांड कहां तक जा सकती है? इंफिनिटी तक। But even a word use करना है, slightest rise in price will lead to zero demand of the commodity. ठीक है, और इस केस में जब आपका price कांस्टेंट होता है, इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए, किसी भी फॉर्म में पूछा जा सकता है। तो जब आपका price कांस्टेंट होता है तो आपकी डिमांड कर्व किसके पैरेलल होती है? एक्स एक्सिस के। किसके? एक्स एक्सिस के। याद रखेंगे कि when price remains constant, demand curve will be parallel to x axis. Clear? ठीक है, इसको ध्यान से देखिए। और एक छोटी सी चीज और, इसमें हम डेरिवेशन और करते हैं कि ये डिराइव कैसे हुआ। तो उसके लिए मैं आपको अब बताऊंगी कि डिराइव कैसे हुआ ये।
हाँ जी बच्चों, तो अब हमारे पास ब्लैंक पेज आ चुका है, तो हमें क्या करना है बच्चों, इसकी डेरिवेशन हमें कैसे निकालनी है वो ध्यान से समझिए आप। सबसे पहली चीज आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि एक horizontal स्ट्रेट लाइन जो बिल्कुल फ्लैट है, लेटी हुई है, उसकी जो, उसका जो स्लोप होता है क्या होता है, क्योंकि उसमें कोई ढलान है ही नहीं, उसका स्लोप क्या है, जीरो होता है। क्या होता है, जीरो, क्योंकि वो लेटी हुई है, फ्लैट है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, ठीक है। तो एक horizontal स्ट्रेट लाइन का स्लोप जो होता है that is equal to zero. क्या होता है, जीरो। और यहां पर हमारी demand curve ही यही है, horizontal स्ट्रेट लाइन, ठीक है बेटा। हमारा ना एक फॉर्मूला और होता है इलास्टिसिटी के अंदर, that is one by slope of demand curve into P upon Q. ये हमारा फॉर्मूला होता है, याद रखना, ठीक है। ये कैसे डिराइव हुआ, one by slope of demand curve into P by Q. अगर आप चाहते हो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि आपको डेरिवेशन पता करनी है, तो I will also tell you that, ठीक है। नहीं तो आप इतना सा याद कीजिए, that is sufficient. तो one by slope of demand curve into P by Q. अब यहाँ पे स्लोप क्या है हमारी, हमारी demand curve क्या है, वही horizontal स्ट्रेट लाइन, तो उसका स्लोप क्या हुआ, zero. And anything divided by zero is infinity. Hence हमारे पास डेरिवेशन आ चुकी है किसकी, perfectly elastic demand की। Clear. Now comes the second degree, that is perfectly inelastic. क्या है perfectly inelastic? वो क्या था, perfectly elastic demand. क्या था वो, perfectly elastic demand. मैंने ऐसा क्यों बोला, ताकि आपको याद रहे। Perfectly elastic demand में क्या होता है, इन्फिनिटी। और perfectly inelastic demand में क्या रहता है, कांस्टेंट क्वांटिटी। क्वांटिटी क्या रहती है आपकी, कांस्टेंट रहती है। यहां पे क्वांटिटी में चेंज नहीं आता। क्लियर? तो क्वांटिटी में चेंज नहीं आता, even a substantial rise. Substantial का मतलब होता है बहुत ज्यादा price में चेंज आ भी जाए तो भी आपकी डिमांड सेम रहती है। ऐसा कब होता है, नेसेसिटीज के केस में होता है। कब होता है, नेसेसिटीज, जैसे कि मेडिसिन है, ठीक है, ऐसा नहीं होता कि मेडिसिन के अंदर हमारा अगर price ज्यादा होगा तो हम नहीं लेंगे, हम बीमार ही रहेंगे। भैया चाहिए मेडिसिन तो हम लेते हैं, ऐसा हाई price पे भी लेते हैं, ठीक है। और ऐसा नहीं होता कि price जो है कम है तो हम नमक ज्यादा डालने लग जाएंगे। ये सारी चीजें रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कंज्यूम होती है, इसकी क्वांटिटी फिक्स रहती है। That's why यहां demand curve parallel to Y axis होता है perfectly inelastic demand के केस में। किस केस में? Perfectly inelastic demand के केस में। क्लियर हो गया? तो यहां पर भी डेरिवेशन वैसी ही होगी जैसे हमने उसमें की थी। यहां पर भी फॉर्मूला वही लगेगा, one by slope of demand curve, one by slope of demand curve into P by Q, ठीक है। और यहां पर आपको बड़ी जरूरी बात फिर से बता दूं, बिल्कुल स्ट्रेट है लाइन, ढलान बिल्कुल सीधी है। अगर ऐसे होती ऐसे होती तो हम अलग-अलग स्लोप निकालते, बट वो बिल्कुल स्ट्रेट है, इसका मतलब उसकी इन्फानाइट स्लोप है। तो one by infinity into P by Q, ये जरूर करना है आपको, ठीक है। और anything divided by infinity is zero, that's why यहां इलास्टिसिटी क्या है, इक्वल टू जीरो। तो आपका क्वेश्चन इस फॉर्म में भी आ सकता है, बताओ जिस केस में इलास्टिसिटी जीरो होती है demand curve parallel to X axis होती है या वाई एक्सिस होती है? तो आंसर क्या होगा आपका, it is parallel to Y axis. Clear? दूसरी चीज, इसका क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, बताओ अगर आपकी demand curve parallel to Y axis है तो इलास्टिसिटी क्या होगी, जीरो होगी। और मैंने पहले क्या कहा था, अगर इलास्टिसिटी जीरो है तो demand curve किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस और Y axis, Y axis. Is that clear? Derivation साथ में आप करके दिखाएंगे। इस केस में perfectly inelastic में क्वांटिटी कांस्टेंट और perfectly elastic में price कांस्टेंट, ये याद रखना है आपको। क्लियर? तीन इलास्टिसिटी, तीन degrees और हैं हमारी, इलास्टिक, इनइलास्टिक और यूनिटरी इलास्टिक, ठीक है। तो वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे ताकि हम उसको आराम से कर सकें। Thank you.